परिचय नमस्कार दोस्तों आपको अपना टेलिवीजन, फ्रिज, डीवीडी प्लेयर, वीडियो गेम, कम्प्यूटर और फैक्स मशीन चलाने के लिए किस चीज की जरूरत पड़ती है? हाँ, विद्युत की विद्युत सदैव ही हमारे आसपास उपस्तित रहती है, क्यूंकि यह प्रकिर्थिक रूप से विद्यमान है, उधारन सरूप, बिजली का चमकना, धर्ती और बादलों के बीच, एलेक्ट्रोन का प्रवा है, आईए, इस पार्ट में विद्युत के बारे में विस्तार से जा विद्युत को परिभाशित करना, विद्युत धारा और आवईश के बीच संबंद इस्थापित करना, दो प्रकार की विद्युत की पहचान करना, विद्युत चालक और विद्युत रोधक को परिभाशित करना, विद्युत आप देर शाम को कैसे पढ़ते हैं, निश्चि जिद्धी आप अपने कमरे में एक विद्युत बल्ब की सहायता से प्रकाश करते हैं। क्या आपको कभी जिग्यासा हुई है कि विद्युत बल्ब और ट्यूब लाइट कैसे दीप्थ होते हैं। उन्हें दीप्थ होने के लिए विद्युत की जरूरत होती है। विद्युत धारा विद्युत तार से होते हुए बल्ब के फिलामेंट तक जाती है और उसे दीप्थ होने तक गर्म करती है। स्थिर विद्योत जब हम अपने बालों में कंखी करते हैं और कंखी को कागस के छोटे टुकडों के करीब ले जाते हैं तो कागस के टुकडे कंखी की तरफ आकरशित होते हैं तब हम कहते हैं कि कंखी विद्यूत से आवेशित है इस पर सबसे पहले एक ग्रीक व्यक्ति थेल्स ने धाई हजार साल पहले ध्यान दिया था। थेल्स ने देखा कि एमबर को रेशम के कपड़े से रगड़ने पर ये छोटे पंखों को आकरशित करता है। इसका कारण थिर विद्युत थी। इलेक्टिसिटी यानि विद्युत शब्द की उत्पत्ती इलेक्ट्रॉन शब्द से हुई है। धनात्मक और रिनात्मक आवेश। आईए। धनात्मक और रिनात्मक आवेश को समझने के लिए एक कदिविधी करें। एबोनाइट की एक छड़ लेजिए और इसे एक उनी कपड़े से रगड़िए। अब इस छड़ के बीच में धागा बांद के इसे लटका दीजिए। अब इसी प्रकार से एबोनाइट की एक और छड़ को आवेशित कीजिए। और लटकती हुई छड़ के पास ले जाए। आपने क्या देखा? लटकती हुई छड़ दूसरी छड़ से दूर हट गई। अब शीशे की एक छड़ लीजिए और इसे एक रेश्मी कपड़े से रखड़िए। इस आवेशित शीशे की छड़ को लटकती हुई आवेशित एबोनाइट की छड़ के पास ले जाए। आपने क्या देखा? लटकती हुई एबोनाइट की छड़ शीशे की छड़ के समीप आ गई। धनात्मक और रनात्मक आवेश। एबोनाइट और शीशे पर उत्पन्न आवेश की प्रकृती भिन्न थी इन दो प्रकार के आवेशों को धनात्मक और रिनात्मक आवेश कहते हैं धनात्मक आवेश को धन के चिन यानि प्लस से प्रदशित करते हैं और रणात्मक आवेश को रण के चिन यानि माइनस से प्रदशित करते हैं। सिर्फ मानिता के लिए शीशे पर रेशम के रगड़ने से उत्पन आवेश को धनात्मक मानते हैं। और एबोनाइट को उनी कपड़े पर रगड़ने से उत्पन्न आवेश को रणात्मक मानते हैं। पहले की गदिविधी के आधार पर हम कह सकते हैं कि समान आवेश एक दूसरे को विकर्षित करते हैं और आसमान आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। विद्युत धारा। हमने अभी विद्युत आवेशों और वो एक दूसरे पर जो बल आरोपित करते हैं उसके बारे में पढ़ा। हमने जाना कि आवेश दो प्रकार के होते हैं धनात्मक और रनात्मक। जब आवेश एक पिंड से दूसरे पिंड में स्थानांतरित होते हैं, तो हम कहते हैं कि पिंड आवेशित हो गया है। ड्राई सेल बैटरी का प्रियोग टार्च या रेडियो में विद्युत के स्रोत के रूप में प्रियोग करते हैं। कर्मिनल की दिशा में प्रवाहित होते हैं। अतासेल एक ऐसा यंत्र है जिसमें रासाइनी कूर्जा विद्युत उर्जा में परिवर्तित होती है। विद्युत चालक और विद्युत रोधक कुछ धातूें विद्युत धारा को स्वयम से प्रवाहित होने देती हैं। दूसरी ऐसा नहीं करती हैं। जो पदार्थ स्वयम से विद्युत धारा को प्रवाहित होने देते हैं। उन्हें विद्युत चालक कहते हैं। लोहा, तांबा, ब्रास, ऐल्युमिनियम, चांदी, सौन, ग्रेफाइट इत्यादी, धातू, विद्युत चालक हैं। लकडी, प्लास्टिक, कपड़ा, रबल, अधातू पदार्थ, विद्युत रोधक हैं। पैंजिल की लीड ग्रिफाइट से बनी होती है। ये कार्बन का एक रूप है। यह अधातू है। लेकिन विद्युत चालक है। कोई पदार्थ विद्युत का चालक है या नहीं, इसका परिक्षन किया जा सकता है। दिये गए पदार्थ को एक विद्युत परिपत की दो खुले हुए तारों के बीच रखें। इन दोनों तारों के मुक्त सिरों को पास लाइए। और दोनों को एक दूसरे को विद्युत का प्रियोग करते समय चालक और रोधक दोनों का महत्व होता है। तांबे या दूसरे धातू की तार को विद्युत आप पूर्ती के लिए प्रियोक्त किया जाता है। लेकिन इसी के साथ इन धातू के तारों पर सुरक्षा के लिए विद्युत रोधक धातू जैसे प्लास्टिक या रबड की परत चढ़ाई जाती है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। विद्युत उर्जा का एक प्रकार है। आवेश सदेव एक साथ आते हैं। समान आवेश विकर्शित करते हैं और आसमान आवेश आकर्शित करते हैं। इलेक्ट्रोन के प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं। बिजली का चमकना आकाश में विद्युत का निर्वर्तन है। सेल विद्युत धारा का स्रोत है। सेल एक यंत्र है जिसमें रासायनिक उर्जा विद्ध उर्जा में परिवर्तित होती है। सेल के युग्म को बैटरी कहते हैं, विद्ध धारा मापी यंत्र को एम मीटर कहते हैं। धातू और अकारबनिक लवन अच्छे विद्ध चालक होते हैं। अधातू और कारबनिक विद्धित रोधक होते हैं